साल 2020 ये दुनिया भर में हर किसी के लिए ऐसा साल साबित हुआ जिसे कोई याद नहीं रखना चाहता। सभी इस साल को अपनी जिंदगी से स्किप कर देना चाहते हैं, क्योंकि इस साल कुछ इक्का दुक्का ही लोग ऐसे होंगे जिनके साथ कुछ बुरा नहीं हुआ होगा। नहीं तो ये साल हर तरह से एक बुरा साल साबित होता नजर आ रहा है। आगे जाकर भले ही हालात सुधर जाएं, जो अभी तक सुधरते नहीं दिखाई दे रहे, तो बात अलग है, लेकिन अब तक ये साल 2020 मनहूसियत के अलावा और कुछ नहीं लेकर आया। ऐसे में अगर आपको खबर मिल जाए कि अब दुनिया का भी अंत निकट है तो आपके मन में डर जरूर पैदा हो सकता है। लेकिन ये खबर आपको डराने के लिए नहीं बल्कि आगाह करने के लिए है। दुनिया का अंत होगा जरूर। कैसे होगा और कब होगा वो भी बताएंगे, ये भी बताएंगे कि उसका इस साल से कोई नाता होगा या नहीं। तो बात दरअसल ये है कि एक थियोरेटिकल फिजिसिस्ट ने उस तारीख का पता लगा लिया है जब दुनिया का अंत होगा। कई डेटा और स्टार्स की गणना कर इलिनॉय स्टेट यूनिवर्सिटी के फिजिक्स के असिस्टेंट प्रोफेसर मैट कापलान ने स्पेस में हो रही हलचल पर स्टडी की है और पता लगाया है कि दुनिया जरूर खत्म होगी। कापलान ने कहा है कि जब दुनिया खत्म होने वाली होगी तब पूरी दुनिया ठंडी हो जाएगी। कापलान के मुताबिक ब्रह्मांड तब खत्म होगा जब एक ब्लैक ड्वार्फ स्टार का आखिरी सुपरनोवा होगा, यानी कि आखिरी तारा होगा जो अंतरिक्ष में खत्म होगा। लेकिन इसके लिए अभी अरबों साल का समय बाकी है। जी हां, कापलान के मुताबिक दुनिया अभी खत्म नहीं होने जा रही, अभी इसके खत्म होने में अरबों साल लगेंगे। कापलान ने गणना की है कि मृत तारे समय के साथ कैसे बदल जाएंगे। कापलान ने बताया है कि सूरज से टूटा एक आखिरी तारा जब खत्म हो जाएगा तब पृथ्वी खत्म हो जाएगी, तब ब्रह्मांड का अंत होगा, तब ये एक ठंडा और अकेला स्थान होगा जिसमें ज्यादातर ब्लैक होल और जले हुए सितारे मौजूद होंगे। सबसे बड़े तारे सुपरनोवा में तारे तब फूटते हैं जब उसके केंद्र में लोहे का निर्माण उसके पतन को ट्रिगर करता है, जबकि छोटे छोटे तारे धीरे धीरे गायब होते जाते हैं जब वो थर्मोन्यूक्लियर ईंधन से बाहर निकलते हैं। कापलान की स्टडी के मुताबिक जब कभी भी दुनिया खत्म होने वाली होगी उससे पहले अंतरिक्ष में सूरज की चमक खत्म हो जाएगी। वो समय के साथ ठंडा पड़ जाएगा और फिर उसकी रोशनी भी मद्धम होने लगेगी।
जैसे ही सूरज ठंडा पड़ेगा, पृथ्वी पर हर चीज ठंडी हो जाएगी, हिम युग आ जाएगा और लोग इसे बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे। इस तरह होगा पृथ्वी का अंत। कापलान ने उस दावे को भी खारिज किया है कि किसी उल्का पिंड के टकराने से पृथ्वी को खतरा है और उसके टकराने से धरती तबाह हो जाएगी। कापलान का साफ कहना है कि कोई उल्का पिंड पृथ्वी को तबाह नहीं करेगा। पृथ्वी किसी उल्का पिंड की वजह से नहीं, बल्कि धरती पर ठंड बढ़ने की वजह से खत्म होगी, जिसमें अभी काफी लंबा समय बाकी है। कापलान ने अभी धरती खत्म होने में करीब 10 से 11 हजार साल बाकी होने का दावा किया है। अब कापलान की बातों में कितनी सच्चाई है, उसके लिए हम और आप में से कोई भी देखने के लिए जिंदा नहीं रहने वाला है। हमारी कौन सी पीढ़ी को उस तबाही का सामना करना पड़ेगा, उसका अभी अनुमान लगा पाना भी नामुमकिन सा है। इसलिए निश्चिंत हो जाइए, ये साल भले ही ठीक नहीं है और वैसे भी पीएम मोदी साल को बुरा कहने से इनकार कर चुके हैं। पीएम मोदी कह चुके हैं कि साल को कोसने से कुछ नहीं होगा, साल कभी बुरा नहीं हो सकता। तो सोचिए ठीक वैसा ही, साल बुरा नहीं है, लेकिन कोरोना जैसी विपदा ऐसी आन पड़ी है कि ये साल किसी को लुभा नहीं रहा है।